दोस्तों अगर आपको कोई एक्जाम देना हो पर उस एक्जाम में कोई भी क्वेश्चन ना हो तो आप उस एक्जाम को कैसे दोगे? अब आप यह सोच रहे होंगे कि यह कैसे पॉसिबल है? तो आज मैं इसी कॉंसेप पे बेस्ट एक मिस्टरी थ्रिलर फ्लिम का एक्स्प्लिनेशन करने वाली हूँ जिसका नाम है एक्जाम मुवी शुरू होती है और हम देखते हैं एक इंटर्वियो में सिलेक्ट हुए 8 कैंडिडेट्स को एक रूम में लेके जाया जाता है और उन सब को अलग-अलग डैस पे बिठा दिया जाता है उन सबी के सामने एक पैंचिल और एक पेपर होता है और हर पेपर पे कैंडिडेट और उसका नमबर लिखा होता है इसके बाद एक्जाम का सुपरवाइजर वहां आता है और उन्हें एक्जाम का रूल बताना स्टार्ट करता है सबसे पहले वो बताता है कि उन्हें एक question का answer देना होगा फिर वो बताता है कि exam के दोरान अगर कोई candidate उससे या gate पे खड़े हुए guard से बात करेगा वो उसी वक्त disqualify हो जाएगा और किसी ने भी उनके सामने रखे हुए paper को खराब या damage किया तो वो उसी वक्त disqualify हो जाएगा इसके बाद अगर कोई भी इस room को छोड़ के बाहर गया तो वो भी उसी वक्त disqualify हो जाएगा last में supervisor उनसे पूछता है कि कि आपके मन में कोई और भी question है पर कोई भी candidate उसे इसका कोई भी जवाब नहीं देता इसके बाद वो supervisor घड़ी में 80 मिनिट का time set करता है और वहाँ से चला जाता है अब room में बैठे सभी candidate exam का question देखने के लिए जैसे ही अपनी paper को पलटते हैं तो वो देखते हैं कि paper पूरी तरह blank है ये देखकर सभी सोच में पढ़ जाते हैं में बाकी candidates को ये समझ आ जाता है कि वो अपने मन से कुछ भी इस paper में लिख नहीं सकते थोड़ी तेर बाद वो रूम में बैठा एक आदमी supervisor की बातों को याद करता है और उसे पता चलता है कि उस supervisor ने उससे और gate के पास खड़े हुए guard से बात करने के लिए मना किया था मतलब वो लोग आपस में तो बात कर सकते हैं अब सभी लोग आपस में बाते करने लग जाते हैं और सभी मिलके उस exam का question दूरने की कोशिश करते हैं सभी candidate एक दूसरे को अपना नाम नहीं बता सकते थे इसलिए उन में से एक candidate सभी के skin और बालो के color पे उनका एक nickname रखता है जिस पे वो खुद का नाम white रखता है और बाकी का नाम black, blonde, brown, brunette और dark रखता है और last में बचे candidate का नाम वो deaf रखता है क्योंकि वो किसी से भी बात नहीं कर रहा था इसके बात सभी लोग question ढूनने के लिए अलग-अलग technique सोचते है सबसे पहले वो सोचते है question paper में ही है पर वो invisible है इसलिए वो उसे ढूनने के लिए room के सारे light को तोड़ देते है ताकि emergency में लगी UV light से paper में छुपे हुए question को ढून सके जिससे वो disqualify हो जाती है इसके बाद white deaf के पास आता है और उसे भी इस room को छोड़के जाने के लिए मजबूर करता है और इसी के साथ ही deaf भी disqualify हो जाता है इसके कुछ देर बाद white सभी लोगों को बताता है कि उसे question का पता चल गया है पर वो इसे किसी को भी नहीं बताएगा अब white के इसी बातों से black बहुत जादा चिड़ जाता है और वो white को मुका मार के बहोश कर देता है थोड़ी देर बाद जब white को होश आता है तो वो सभी से request करता है कि उसके दवाई खाने का time हो गया है इसलिए कोई भी उसकी pocket में से दवा निकाल के उसे खिला दे पर white की पिछली हरकतों को दे के कोई भी उस पर भरोसा नहीं करता पर सभी white को उसी हालत में छोड़ देते हैं पर तभी blonde white पर तरस खाके उसकी मदद करने का सोचती है पर सभी उसे ऐसे करने से रोग देते हैं इसकी बाद brown सभी का ध्यान white से हटाने के लिए dark को परेशान करना शुरू कर देता है पर सभी को बोलता है कि dark को company के बारे में बहुत कुछ पता है पर वो हमसे छुपा रही है फिर brown dark से सच उगलवाने के लिए उसको torture करने लगता है और तभी वो पताती है वो पहले इस company में काम किया करती थी पर बहुत ही नीचे लैवल पर इसलिए उसे इस company के बारे में कुछ भी नहीं पता dark की ये बाते सुनके brown उसे छोड़ देता है पर तभी सभी की नजर white पर जाती है जिसकी नाक से खूनाना शुरू हो जाता है ये देखके black सबको बताता है कि white अपनी बिमारी के बारे में सही बोल रहा था क्योंकि जो बिमारी white को है वो सेम बिमारी उसकी wife को भी थी और time पे दवा ना मिलने के वज़े से उसकी death हो गई थी black की ये बात सुनके सभी white की कपड़े में दवाई डूनने लगते हैं पर किसी को भी दवाई नहीं मिलती अब white को मरता हुआ देखके dark supervisor को help करने के लिए बोलती है पर उसके ऐसे करते ही guard उसे बाहर निकाल देता है और वो टस्कॉलिफाई हो जाती है इसी बीज ब्लॉन को white की दवाई मिल जाती है और दवाई खिलाते white बिल्कुल ही normal हो जाता है normal होने के बाद white सबको बताता है कि इस exam में कोई भी question है ही नहीं और company सिर्फ उसी candidate को job देगी जो इस room में last तक बचा रहेगा अब सभी को white की ये बात सही लगती है अब सभी एक दुसरे को उस room से बाहर निकालने के लिए आपस में ही लडाई करना शुरू कर देते है इसी बीच black guard से उसकी gun ले लेता है और उसके हाथ से वो gun को unlock कर देता है इसके बाद वो सभी को एक एक करके उस room को छोड़ के जाने को बोलता है gun से डर कर brand उस room को छोड़ के चला जाता है पर जब blonde वहां से निकल रही होती है तो जाने से पहले वो room के सभी lights को बंद कर देती है lights बंद होते ही black white से उसकी gun चीनने के लिए उसके पास आता है पर white room के अंदर लगाता और गोल या चलाना शुरू कर देता है जिस पज़े से एक गोली जाके सीधा black को लगती है और वो जमीन पे गेर के सीधा भी होश हो जाता है इसके बाद white की नजर दोर पे पड़ती है और वो देखता है कि blonde अभी भी पूरी तरह उस room से बाहर नहीं गई है उसका एक पैर अभी भी room के अंदर ही है फिर white जैसे ही gun लेके blonde के तरफ जाने लगता है तब ही exam का time complete हो जाता है अब white को लगता है वो जीच चुका है इसलिए वो excited होकर supervisor से बाते करने लगता है पर तभी room का guard white के पास आता है और उसे अपनी घड़ी से time दिखाता है जिसे देखके उसे पता चलता है कि exam खतम होने में अभी भी time बाकी है तभी हम viewers को दिखाया जाता है कि जब सभी candidate exam को question ढूने के लिए अलग-अलग तरीके धून रहे थे तभी deaf ने exam की घड़ी को आगे कर दिया था अब white को समझ आ जाता है कि वो disqualify हो चुका है इसलिए वो परेशान होके खुद को गोली मारने की कोशिश करता है पर वो इसमें नाकाम रहता है क्योंकि बंदुक में गोली नहीं होती और rule break करने के वज़े से उसे उस room से बहार निकाल दिया जाता है अब room में last budget वी blonde सोचने लगती है कि वो question का पता कैसे लगाए तभी उसे वहाँ deaf का चश्मा गिरा हुआ मिलता है जिसे उठा के वो शीशे की तुकड़े के साथ test पे रखे हुए paper को वापस देखती है जिसमें उसे दिखता है कि paper में सिर्फ question number one ही लिखा हुआ है फिर blonde supervisor की बातों को याद करने की कोशिश करती है और तब उसे पता चलता है कि पूरे एक्जाम में supervisor ने उनसे बस एक ही question पूछा था जो एक्जाम शुरू होने से पहले पूछा गया था कि आपके मन में कोई भी question है जिसका जवाब फिल्म के शुरुआत में किसी ने भी नहीं दिया था तब ही वो supervisor blonde के सामने आता है और उससे answer पूछता है जिसका जवाब blonde no देती है अब उसका यह answer सुनके supervisor खुश हो जाता है और उसे इफ से मिलवाता है वो बताता है कि डेफ इस company का CEO है और एक बहुत बड़ा scientist भी है जिसने दुनिया को बचाने के लिए एक antivirus develop किया था वो बताता है कि डेफ को एक ऐसा candidate चाहिए था जो time आने पे tough decision ले सके पर blonde उन्हें इस company में काम करने से मना कर देती है और बोलती है मैं ऐसे जगे पे काम नहीं कर सकती जहां पहुचने के लिए मुझे लोगों की चान लेनी पड़े पर वो तभी देखती है कि black जिसे गोली लगी थी वो वापिस से उठ जाता है क्योंकि उसे लगने वाली गोली नकली थी अब blonde को ये देख के बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उस एक्जाम का मकसद ये ही था कि कौन इस कमपणी में समस्दारी से काम कर सकता है और blonde ने उस एक्जाम को पास कर लिया था और वो इस कमपणी में भी काम करने के लिए तयार हो जाती है और इसी तरह से ये फिल्म यहां खतम हो जाती है ऐसी और स्टोरी जानने के लिए हमारे पेज को लाइक करें धन्यवाद